नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Team Warrior के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के ऊपर। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे Atomy के नए Compensation Plan के बारे में। रिसेंटली आप सभी लोगों को पता है 18 सितंबर को Atomy का इंडिया का जो नया Compensation Plan है उसके बारे में जानकारी आई थी Atomy इंडिया के ऑफिशियल फेसबुक ग्रुप के ऊपर। तो जो Atomy इंडिया का जो नया Compensation Plan है उसके बारे में काफ़ी कुछ कंपनी की तरफ से आई है और और जो सारी की सारी जो Compensation Plan के बारे में कंपनी ने एक्सप्लेन किया बहुत अच्छे तरीके से बताया वहाँ पे, ठीक है। तो उस Compensation Plan को आप एक बार तो सबसे पहले समझिए, ठीक है। Compensation Plan को काफ़ी लोग हैं कि फेसबुक के ऊपर नेगेटिव कमेंट्स डाल रहे हैं, सारी की सारी चीज़ें उल्टा सीधा कुछ लिख रहे हैं, तो उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि वो अपने कोरियन अपलाइन से बात करें। सबसे पहले आप अपने कोरियन अपलाइन से बात करें। मेरे पास भी काफ़ी कॉल्स आए हैं काफ़ी, और हमारी टीम से भी Atomy इंडिया ऑफिस में बातचीत हुई है, और मैंने कोरिया में भी बात की है अपने जो इमीडिएट अपलाइन है डायमंड मास्टर यूरी वोन और स्टार मास्टर जुंगमैन पार्क, ओके। तो सबसे पहले तो आप अपने कोरियन अपलाइन से डिस्कस कीजिए जो Atomy इंडिया का जो ऑफिशियल प्लान अभी रिसेंटली आया है उसके बारे में आप Atomy इंडिया ऑफिस में कॉल कीजिए, वहाँ पे आपको बिल्कुल क्लियरिटी मिल जाएगी, ठीक है, और मिल भी गई होगी अभी तक सभी को। और या इमीडिएट आप अपने स्पॉन्सर जो कोरियन स्पॉन्सर्स हैं उनसे बात कीजिए। और ये इंडिया में यूट्यूब के ऊपर काफ़ी लीडर्स आ रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, एजुकेशन दे रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। और Team Warrior का ये जो चैनल है इंडिया में काफ़ी पुराना है, ठीक है। और हम अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर जो भी Atomy की तरफ से सही दिशा निर्देश जारी होते हैं वही यहाँ पे हम आपको डालते हैं। और काफ़ी लोग आप काफ़ी सम, लंबे समय से इसको फॉलो कर रहे हैं इंडिया में। और ये जो चैनल है इंडिया का नंबर वन यूट्यूब चैनल है और काफ़ी पुराना चैनल है, और आप में से काफ़ी लोग हमारे चैनल के माध्यम से सीख रहे हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊँगा कि जहाँ आपको सही जानकारी मिले वहीं पे आप चीज़ें देखिए, और जहां आपका कन्फ्यूजन हो तो रिक्वेस्ट है आपसे, सबसे पहले आप अपने इमीडिएट स्पॉन्सर से बात कीजिए, ठीक है, और उसके बाद सारी जानकारी को सही तरीके से रिप्रेजेंट कीजिए। ये जो कंपनी आपको लाखों नहीं करोड़ों रुपए कमा करके देने वाली है, ठीक। आप इस कंपनी के साथ जुड़े हो और कंपनी ने अपना ऑफिशियल प्लान एक्सप्लेन किया बहुत ही खूबसूरत तरीके से, बिल्कुल सही और सटीक, ओके। तो आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से ये शेयर करना चाहता हूँ कि कंपनी ने जो ऑफिशियल Compensation Plan दिया है 18 सितंबर को, तो उसके बारे में मैं आपको यहाँ पे नॉलेज देना चाहता हूँ। उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि चाइना और इंडोनेशिया में भी कंपनी ने कुछ प्लान में बदलाव किए हैं, ठीक है। आप अपने इमीडिएट स्पॉन्सर से बात कीजिए और आपको पता चलेगा। अभी तक जो भी प्लान आप लोग एक्सप्लेन कर रहे थे इंडिया में, हम यूएसए का प्लान एक्सप्लेन कर रहे थे, ना कि Atomy इंडिया का, ओके। वो भी लोगों को समझाने के लिए कि भाई ऐसे ऐसे यूएसए का प्लान है, आपको एक रफ आइडिया देने के लिए। तो सभी लोग इस तरीके से एजुकेशन का पार्ट है वो यूएसए का प्लान कर रहे थे। कहीं भी Atomy इंडिया की वेबसाइट पे या कोरिया की वेबसाइट पे जो प्लान आप रिप्रेजेंट कर रहे हो यूएसए का इंडिया के अंदर, तो उसके बारे में ऐसा कुछ नहीं है कि वो प्लान ऑफिशियल है। तो लोगों को समझाने के लिए हम यूएसए का प्लान एक्सप्लेन कर रहे थे अभी तक डेफिनेटली, ठीक है। दूसरा पार्ट ये है कि यहाँ पे Atomy ने लास्ट एक साल का जो डाटा है वो सर्च किया है, उसके बेस पे यहाँ पे जो Compensation Plan है इंडिया का वो बनाया है। और इसके अंदर काफ़ी चीज़ें हैं हम जो डिस्कस करेंगे, एमआरपी प्राइस के बारे में, डिस्ट्रीब्यूटर प्राइस के बारे में, difference between MRP and DP price, retail profit क्या होता है, वैल्यू ऑफ वन Score क्या है कि जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Okay, value of one score, why score value is fixed for Indian distributor, आपको इससे क्या फ़ायदा होगा उसके बारे में जानिए आप इस वीडियो के माध्यम से। नेक्स्ट है benefits of fix score value VS N factor daily calculation और fix score value no loss for Indian. तो ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप Atomy इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाइए, वहाँ पे आपको कुछ एथिक्स कोड्स वगैरह दिए गए हैं, कंपनी के terms and conditions, policy, ethics agreements वगैरह, तो आप उनको पढ़िए, ठीक है। और अभी जो लेटेस्ट कंपनी का जो Compensation Plan आया है जिसमें General Commission, मास्टरशिप बोनस इसके बारे में बताया गया है, terms of promotion in mastership bonus, mastership promotions and incentives, terms and condition, education commission and 35% of total global sales commission distributed to members distributors, all calculation set to this limit. Okay, तो ये सारी चीज़ें आप एक बार जाइए वेबसाइट के ऊपर, देखिए सारी की सारी चीज़ें, और रिसेंटली जो Compensation Plan आया उसको फॉलो कीजिए और उसमें क्या क्या चीज़ें आपको समझ में नहीं आई उसके लिए ये वीडियो बनाया गया स्पेशली। ओके, आज तक आप सभी लोग ये जो आप स्लाइड देख रहे हैं ये यूएसए का प्लान है, इंडिया का नहीं है। सबसे पहले तो आप इस चीज़ को क्लियर कीजिए। राइट साइड में जो आप देख रहे हैं ना प्लस माइनस साठ डॉलर, एक सौ बीस, दो सौ चालीस, तीन सौ साठ, ये एन फैक्टर के ऊपर वेरी करता है, डेली बेसिस पे ये अप डाउन होता रहता है, ठीक है। और बीच में जो Score देख रहे हैं ये सेकंड लेवल से है, fifteen point, thirteen points like that. जितनी भी स्लाइड्स आप देख रहे हो सभी में जो प्राइस एंड वैल्यू है वो अलग अलग है, किसी में सत्तर डॉलर है, किसी में साठ, लेकिन Point Vale जिसको Score बोलते हैं फिक्स है, ये तभी मिलता है जब आपके Point Vale डेली बेसिस पे मैचिंग करते हैं। ओके, तो जो भी स्लाइड्स आप लोग एक्सप्लेन कर रहे हो ये यूएसए की स्लाइड्स आप एक्सप्लेन कर रहे हो, इंडिया का Compensation Plan अभी 18 सितंबर को आया है, तो उसके ऊपर आप डिपेंड कीजिए। और कंपनी ने यहाँ पे जो एन फैक्टर का जो कैलकुलेशन होता है इंटरनेशनली डेली बेसिस पे जितने भी ग्लोबल सेल्स होती है उसमें डेली बेसिस पे जितना भी ग्लोबल मैचिंग PV होता है divided by global commission point total, जिसको आप Score बोलते हो, इंटू फोर्टी फोर परसेंट। तो ये कमीशन एन फैक्टर की कैलकुलेशंस के हिसाब से फ्लक्चुएट होता है डेली बेसिस पे जो आपको General Commission मिलता है, एक्सेप्ट संडे और हॉलीडे। ओके, तो जो General Commission अभी तक इंटरनेशनली सबको मिल रहा है वो एन फैक्टर की कैलकुलेशन होती है। उसकी कैलकुलेशन दोस्तों कोरिया के अंदर जो सेंट्रलाइज सर्वर है ना वहाँ पे होती है, कोरियन वोन में होती है, ये मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, ना कि डॉलर में होती है, ठीक है। तो ये चीज़, ये जो डिफरेंस है ये आप सभी को बताइए, ओके, कि वहाँ पे ग्लोब आप बोलते हो सिंगल सर्वर, कोरिया के अंदर एक सिंगल सर्वर है, वहाँ पे जितने भी ग्लोबल सेल्स होती है वहाँ पे सिंगल सर्वर के अंदर सारा का सारा जो काउंट होता है एन फैक्टर कैलकुलेशन, जो भी डेली बेसिस पे कमीशन मिलता है। और एन फैक्टर के हिसाब से आपको जो General Commission का पैसा मिलता है डेली बेसिस पे वो फ्लक्चुएट भी करता है। जैसे फर्स्ट लेवल पे मैं एग्जाम्पल बता रहा हूँ आपको, आप बता रहे हो 1500 1700 यूएसए के प्लान के हिसाब से सभी को, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, प्लस माइनस भी वहाँ पे आप लोग बताते हो, ठीक है। लेकिन सपोज करो एन फैक्टर से आपको यूएसए के हिसाब से मैं बता रहा हूँ, अभी वहाँ पे आपको 1500 1700 रुपये मिल गया, किसी दिन ग्लोबली एन फैक्टर की वैल्यू डाउन आ गई तो आपको 500 600 रुपये मिलेगा दोस्तों वहाँ पे, ठीक है। तो 1700 1500 से आप 500 600 रुपये पे भी आ सकते हो। ये डिपेंड करता है कि एन फैक्टर जो है डेली बेसिस पे ग्लोबली कितना वेरी करता है, उसमें फ्लक्चुएशन होता रहता है डेफिनेटली। तो कंपनी ने दोस्तों यहाँ पे आपको Score की वैल्यू फिक्स करके बताई है, ठीक है। फाइव Score की वैल्यू 1321, यानी कि एक Score की जो वैल्यू है कंपनी ने यहाँ पे 264.20 बताई है यहाँ पे, जो कि बहुत अच्छी बात है। अब आपका यहाँ पे क्या होगा कि जो एन फैक्टर फ्लक्चुएशन होता है हमारे ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। किसी दिन कंपनी का ग्लोबल सेल्स का जो पीवी अगर डाउन भी जाता है तो डेफिनेटली आपको तो ये कंपनी ने फिक्स कर दिया है कि तेरह सौ इक्कीस रुपये मिलेगा, तीन तीन लाख Point Vale आपका एक दिन में अगर मैच होता है डेफिनेटली तो आपको तेरह सौ इक्कीस रुपये मिलेगा ही मिलेगा। सात सात लाख Point Vale आपका एक दिन में मैच होता है तो तीस का Score मिलेगा, उसके हिसाब से सेवन नाइन टू नाइन ये मिलेगा ही। आपके ऊपर इंडियन डिस्ट्रीब्यूटर्स के ऊपर ग्लोबली एन फैक्टर फ्लक्चुएशन का कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। ये बहुत अच्छी बात है दोस्तों। तो इसको आप पॉजिटिव वे में लिख के देखिए और इसको आप समझने की कोशिश कीजिए इस चीज़ को कि एन फैक्टर का जो फ्लक्चुएशन है उसके ऊपर आपका कोई बेनिफिट, आपका कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। ओके, नेक्स्ट, तो ये जो कमीशन है आपको इस प्रकार से डिस्ट्रीब्यूट होगा। फर्स्ट जो लेवल है सेल्स रिप्रेजेंटेटिव, आपकी पर्सनल आईडी के ऊपर टेन थाउजेंड Point Vale होते हैं और एक मेंबर लेफ्ट में एक मेंबर राइट में होता है, तब ही आप अपनी टीम के कमीशन के लिए ऑथराइज हो। ओके, और तीन तीन लाख Point Vale मैच होने पर Score पाँच मिलता है और एक Score की वैल्यू कंपनी ने फिक्स की है दो सौ चौंसठ पॉइंट बीस रुपये और पाँच से गुना करेंगे तो ये तेरह सौ इक्कीस रुपये बैठता है यहाँ पे फर्स्ट लेवल पे। सेकंड लेवल पे आप एजेंट तब बनते हैं आपकी आईडी पे तीन लाख Point Vale हो पर्सनल आईडी पे और तीन तीन लाख Point Vale यहाँ पे मैच करता है तो पंद्रह का Score यहाँ पे मिलता है और फिर थ्री नाइन सिक्स फोर ये मिलता है। या दूसरा तरीका ये है कि एज ए सेल्स रिप्रेजेंटेटिव आप एक महीने में छः छः लाख Point Vale मैच करते हैं तो अगले महीने में आप एजेंट जा सकते हैं बिना सेल्फ पीवी बढ़ाएं, दस हज़ार से तीन लाख बिना बढ़ाएं। अगर आपने कंपनी को छः छः लाख का बिजनेस दे दिया एक महीने के अंदर तो अगले महीने आपको तीन तीन लाख मैच होता है तो आपको पंद्रह का Score मिलेगा, उसके हिसाब से पे आउट मिलेगा। लाइक that आप अपने स्पॉन्सर से बात कीजिए, ठीक है। और यहाँ पे जो भी पैसा मिलेगा आपको ये एन फैक्टर का आपके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा दोस्तों, ठीक है, क्योंकि एन फैक्टर का जो कैलकुलेशन है वो डेली बेसिस पे फ्लक्चुएट होता है और कंपनी ने यहाँ पे आपको एक Score की वैल्यू दो सौ चौंसठ पॉइंट बीस की है, जो कि कोरियन वोन में होती है फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड रुपीज़, तैंतालीस सौ वोन होती है। और एक साल का जो डाटा है कंपनी ने वो पूरा सर्च किया है, उसकी कैलकुलेशंस के बेस पे एक Score की वैल्यू चार हज़ार तीन सौ वोन कंपनी ने रखी है। उसके हिसाब से I N R होता है दो सौ चौंसठ पॉइंट बीस रुपये एक Score का। और यहाँ पे फर्स्ट लेवल पे आपको पाँच का Score मिल रहा है, डेफिनेटली आपको तेरह सौ इक्कीस रुपये मिलेगा हंड्रेड परसेंट, और फ्लक्चुएशन का कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा आपकी पेमेंट के ऊपर। तो इस चीज़ को समझिए, बहुत अच्छी चीज़ की कंपनी ने, और इसको आप अपनी टीम में बताइए प्लीज़, ठीक है। रूमर्स ना फैलाएं, नेगेटिविटी ना फैलाएं, ओके। कंपनी ने आपके बारे में बहुत ही अच्छा सोचा है और आप इसको अच्छे तरीके से अपनी टीम को एक्सप्लेन कीजिए। तो जितने भी जो कैलकुलेशन है, Score जो Score है ये फिक्स रहेगा five, fifteen, thirteen, sixteen, ninety, one fifty, two fifty, three hundred, okay. और राइट साइड में लेफ्ट एंड राइट का जो आपका Point Vale मैच होगा उसके हिसाब से आपको Score मिलेगा, जिस लेवल पे आप एग्जिस्ट करते हो पर्सनल Point Vale के हिसाब से, ओके। तो इस कैलकुलेशन को देखिए, समझिए और आप अपनी टीम को बताइए, ओके। नेक्स्ट, रिटेल प्रॉफिट क्या होता है? यहाँ पे कंपनी ने दूसरी चीज़ और दी है आपको, बहुत अच्छी चीज़ है यहाँ पे रिटेल प्रॉफिट। रिटेल प्रॉफिट क्या होता है कि अभी कंपनी इंडिया के अंदर एमआरपी और डीपी दो प्राइस होते हैं। डेफिनेटली एमआरपी प्राइस उसके लिए होगा जो लोग कंज्यूमर्स बने रहेंगे, डिस्ट्रीब्यूटर्स नहीं बनेंगे डेफिनेटली। अगर आप यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर बन चुके हो तो आपका जो डीपी प्राइस है वो अलग होगा, एमआरपी प्राइस अलग होगा। तो आप किसी भी प्रोडक्ट को डीपी प्राइस में बाई करके उसको एमआरपी में सेल कर सकते हो, वो भी कंपनी की ऑफिशियल गाइडलाइन के अंदर, उसके बारे में भी कंपनी आपको बताएगी। तो यहाँ पे 25% प्रॉफिट आप यहाँ से रन कर सकते हो दोस्तों, बहुत अच्छी चीज़ें बताई है कंपनी ने आपको, ठीक है। Next, what is the value of one score. One score की वैल्यू जो कंपनी ने ऑलरेडी बता दी है आपको चार हज़ार तीन सौ वन है, based on average for last one year in Korea. Korea के अंदर एक साल का कैलकुलेशन किया गया तो चार हज़ार तीन सौ वो नाइन है जो कि फिक्स कर दी है इंडिया में। और एक Score की वैल्यू दो सौ चौंसठ पॉइंट बीस है और आपका जो Score है वो डिपेंड करेगा, आपका Point Vale मैच होगा तभी आपको Score मिलेगा, तभी आपको यहाँ पे कमीशन मिलेगा, okay. Next, why is the score value fix for Indian distributor, what is the benefit. Benefit क्या है मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। इसका बेनिफिट ये है कि जो ग्लोबली फ्लक्चुएशन होता है ग्लोबल पीवी सेल्स का, उसका आपकी इनकम के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा दोस्तों। ये बातें आप बताइए सभी को। Next, is there any loss to Indian distributor by fixing this score value? नहीं, इंडियन डिस्ट्रीब्यूटर को कोई लॉस नहीं होगा और फायदा ही है अल्टीमेटली, ठीक है। There is no loss for to the distributor, the distributor will not undergo the fluctuation of global PV sales. हम जो डिस्ट्रीब्यूटर बन चुके हैं, हम ग्लोबल पीवी जो होता है, पूरे ग्लोबली जो पीवी सेल्स होती है, उसका हमारी इनकम के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। किसी दिन ग्लोबल पीवी सेल्स अगर डाउन भी जा गई, चली गई, तो आपको तो इतनी फिक्स इनकम मिल कंपनी दे रही है, आपके लिए फिक्स कर दिया है, तो इसका बेनिफिट आपको मिल रहा है। ऐसा नहीं है कि पहले जो फर्स्ट लेवल है उस पर तेरह सौ इक्कीस कंपनी ने दिया है, ठीक है। अगर ये फिक्स वैल्यू नहीं करती, आप बता रहे हो जो भी रेट है, किसी दिन आपको 500 भी मिल सकता है फर्स्ट लेवल पे ना, 600 मिल सकता है, वो डिपेंड करता है ग्लोबल PV के ऊपर, और ज़्यादा भी जा सकता है, कम भी जा सकता है। तो ये डिपेंड करता है एन वैल्यू की फ्लक्चुएशन के ऊपर। तो ये चीज़ समझिए, आपका और हमारा इंडिया के जितने भी डिस्ट्रीब्यूटर्स है उसका ग्लोबल PV सेल्स का कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा जो फ्लक्चुएट करता है डेली बेसिस पे। ओके, नेक्स्ट, ये हो चुका है। Score की वैल्यू कंपनी ने फिक्स कर दी है, value of one score fix कर दी ऑलरेडी चार हज़ार तीन सौ Korean won based on average of last one year in Korea. Okay, और चार हज़ार तीन सौ वन होता है दो सौ चौंसठ पॉइंट बीस रुपीज़ के अंदर। For sales representative after earning score five the general commission will be. First level पे आप सेल्स रिप्रेजेंटेटिव तब बनोगे जब आपकी पर्सनल आईडी पे टेन थाउजेंड Point Vale होगा और आपके नीचे three lakh point value left में, three lakh point value right में होगा। कंडीशन ये है कि लेफ्ट में एक मेंबर होना चाहिए, राइट में भी एक मेंबर होना चाहिए, तभी आपका कमीशन के लिए आप ऑथराइज होगे। तीन तीन लाख Point Vale मैच होते ही आपको Score मिलेगा पाँच, और उस पाँच के Score पे ये फिक्स है दोस्तों तेरह सौ इक्कीस रुपये आपको मिलेगा मिलेगा। यहाँ पे श्योरिटी दे दी है कंपनी ने आपको, बहुत बड़ी चीज़ है। और इस तरीके से जितने भी लेवल्स है बाइनरी प्लान में उसके हिसाब से रिस्पेक्टिवली आपको इनकम मिलती जाएगी। ओके, और ये सब लोग, ये जो भी कंपनी ने जो स्टेप लिया है ये हम सब लोगों के लिए लिया है। ओके, और एन फैक्टर कैलकुलेशन का General Commission के ऊपर अगर फ्लक्चुएट होता है तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा आपके और हमारे ऊपर। और इसमें कंपनी ने एक चीज़ और बताई है दोस्तों, इसमें रिटेल प्रॉफिट के बारे में, ठीक है। तो ये आप देखिए, इसमें आप इस स्लाइड को दोस्तों अच्छी तरीके से देखिए, ठीक है। ऊपर ये टर्म्स एंड डेफिनेशन बताइए, PV क्या होता है, Point Vale, और आपको जो भी पैसा मिलता है PV के ऊपर मिलता है, ठीक है। और डीपी प्राइस और एमआरपी प्राइस ये आपको पता ही है। रिटेल प्रॉफिट के बारे में ये एक टेबल है दोस्तों, काफ़ी लोग इस टेबल को गलत तरीके से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो मैं उनसे ये बोलूँगा कि ये एग्जाम्पल दिया है दोस्तों कंपनी ने। अभी ये जो Atomy द फेम का स्किन केयर सेट है ना, इसको फिक्स नहीं किया है, इसका प्राइस फिक्स नहीं है कि कंपनी ने एग्जाम्पल दिया है कि फॉर एग्जाम्पल डीपी प्राइस आपको छः हज़ार सात सौ रुपये है और जीएसटी इस पर लग रही है बारह सौ छः रुपये और डीपी प्राइस टोटल हो गया सात हज़ार नौ सौ छः रुपये और एमआरपी प्राइस फॉर एग्जांपल के तौर पे इसका नौ हज़ार एक सौ रुपये है, इक्यानवे सौ रुपये है। तो प्रॉफिट आपका ग्यारह सौ चौरानवे सौ रुपये मिल सकता है आपको, और प्रॉफिट यहाँ पे पंद्रह पॉइंट एक परसेंट है यहाँ पे, और Point Vale इसका दिया गया साठ हज़ार। कुछ लोग इस Point Vale का कंपैरिजन कर रहे हैं यूएसए के प्राइस से, यूएसए के Point Vale, तो ऐसा नहीं है दोस्तों, ये एग्जाम्पल दिया आपको, कंपनी बताएगी, पेशेंस कीजिए, वेट कीजिए, Compensation Plan आ गया है, अभी प्रोडक्ट का Point Vale, प्राइस, वो भी सारी चीज़ें आएंगी, थोड़ा सा वेट कीजिए। और ये कंपनी ने एग्जांपल दिया है कि डीपी प्राइस और एमआरपी प्राइस पे डीपी प्राइस छः हज़ार सात सौ है, एमआरपी प्राइस इक्यानवे सौ रुपये, इसका जो प्रॉफिट है पंद्रह परसेंट इस एक प्रोडक्ट के ऊपर आप अर्न कर सकते हैं इसको, ठीक है। एमआर डीपी प्राइस में बाई करके एमआरपी प्राइस में सेल आउट कर सकते हैं, कंपनी की टर्म्स एंड कंडीशंस और गाइडलाइंस के अंदर कंपनी बताएगी आपको, वेट कीजिए इसके बारे में भी, ठीक है। तो यहाँ पे कंपेयर मत कीजिए, ये सिर्फ एक एग्जाम्पल है कि डीपी प्राइस से एमआरपी प्राइस पे आप प्रॉफिट जनरेट कर सकते हो इस एग्जाम्पल के बेसिस पे। ओके, और ये जो लेवल्स हैं ये सभी आपको पता है, आप अपने स्पॉन्सर से बात कीजिए और मेरे चैनल पे अलग अलग वीडियोस भी आ रखे हैं इनके बारे में, तो आप देखिए उनको। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट है यहाँ पे General Commission. और जो General Commission आपको मिलेगा यहाँ पे बिल्कुल क्लियरली मेंशन कर रखा है कंपनी ने। डीलरशिप के दोस्तों यहाँ पे आठ लेवल्स हैं, sales representative, agent, special agent, dealer, exclusive distributor और लास्ट तक। तो आप अपनी पर्सनल आईडी पे टेन थाउजेंड पीवी अर्न करोगे, टेन थाउजेंड पीवी एक्यूमुलेट होगा, तभी आपको यहाँ पे ग्रुप का इनकम मिलेगा। लेफ्ट एंड राइट का Point Vale अगर मैच करता है तो, अन्यथा नहीं मिलेगा। ठीक है, और जो Score है वो यहाँ पे फिक्स है, पाँच, पंद्रह, तीस, साठ, नब्बे, एक सौ पचास, ढाई सौ, तीन सौ। और जो कमीशन है दोस्तों ये तेरह सौ इक्कीस ये फिक्स है। आपको पाँच का Score मिल गया, पाँच का Score कब मिलेगा? जब आपका लेफ्ट एंड राइट से तीन तीन लाख Point Vale मैच होगा फर्स्ट लेवल पे। ठीक है, तो ये पैसा फिक्स कर दिया दोस्तों कंपनी ने, तेरह सौ इक्कीस रुपये से लेकर के सात seventy nine thousand two eighty seven rupees तक ये फिक्स कर दिया है। ओके, तो इसको अच्छे से समझिए, पढ़िए। दूसरी चीज़ें ये है कि ईडी के अंदर ट्वेंटी फोर लाख पीवी आपके पर्सनल आईडी पे होता है, मैक्सिमम आप अपनी पर्सनल आईडी पे एक्यूमुलेट कर सकते हो चौबीस लाख Point Vale. ठीक है, और इसके बाद काफ़ी लोग बोल रहे हैं कि कुछ नहीं करना, ये नहीं करना। साल में कंपनी बोलती है एक प्रोडक्ट बाय कीजिए आपकी मेंबरशिप आईडी एक्टिवेट रखने के लिए, तो आपको एक प्रोडक्ट बाय करना है, दैट्स ऑल. और ये पीवी कंटिन्यू रहेगा। और ये जो भी पर्सनल Point Vale दिखा रखे हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है, नेक्स्ट मास्टरशिप बोनस, इसके बारे में भी कंपनी ने बिल्कुल क्लियर गाइडलाइंस दे रखी है, आप इसको पढ़िए और अपने स्पॉन्सर से बात कीजिए, एक एक वर्ड पढ़िए यहाँ पे। ओके, और मास्टरशिप बोनस के बारे में भी बिल्कुल क्लियर गाइडलाइंस हैं और इसमें मास्टरशिप बोनस के awards and rewards, promotion incentive, वो भी यहाँ पे बिल्कुल क्लियरली मेंशन कर रखा है। तो आप इंडिया के प्लान के हिसाब से अपनी टीम को बताइए, ना कि यूएसए का। अभी यूएसए का किसी दूसरे कंट्री का प्लान एक्सप्लेन मत कीजिए, इंडिया का जो Compensation Plan आ चुका है इसको फॉलो कीजिए सभी लोग। ओके, और ये जो भी अवार्ड एंड रिवार्ड्स हैं उसके बारे में यहाँ पे बिल्कुल क्लियरली मेंशन कर रखा है। और जो भी आपको इंसेंटिव्स मिलेंगे, ये टर्म्स एंड कंडीशन, ये आप पढ़िए, सारी चीज़ें बताइए अपनी टीम को। ठीक है, और आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। और जो मेंबर हमारे इस चैनल पर नए हैं तो रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, यहाँ पे आपको सही और सटीक जानकारी हंड्रेड परसेंट यहाँ पे मिलेगी। और नए मेंबर्स अगर Atomy Team Warrior के साथ ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे इस चैनल को। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिए, आप अपनी टीम के अंदर बताइए लोगों को कि इस तरीके से ये है सारी चीज़ें। और आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा दोस्तों। थैंक यू वेरी मच दोस्तों।